दिए मिन ट्योरियो का वीडियो सेवंटेनल पर देजिए मथिटिक्स के लिए टो इसमें भातिने वाले हैं या श्टार्ट करहें हैं अल्जबरा ओफ एंसेविल फंक्शन algebra of integral functions इसको definitions है definitions of algebra of integral functions if v less than a b a से छोटा है v less than a then we define we define integration a to v f to v minus v to a f जो था उसको हम minus का v to a लेख सकते हैं ठीक है अगर b a से छोटा है तो क्योंकि जो छोटी वाली जो लिमिट है वो नीचे लिखे जाती है और बड़ी वाली उपर लिखे जाती है a to b functions को क्या लिख सकते हैं b to a परन्तु limit change करने भी क्या हो जाएगा sign minus का sign आ जाता है minus b to a f f provide that minus v to a f provide that f is real remain integral for a to b also तो वाइड डेफिनिशन्स वी राइट हम लिख सकते हैं integration zero to a f equal to zero नहीं a to a अगर दोनों रिखा जाता है और equal limit होने पर क्या होगा वह जीरो हो जाता है तो remain in algebra of integral functions में v which theorem sense जैसे कि इसका theorem number one theorem starting करते है theorem है let f is f is remain in intervals to a to b and let m and capital M V bounded यह bounded है of f on close interval a and v then it small m b minus 부ar less than equal to a to b f of x dx and less than equal to capital M b minus K if is v is greater than to a and small m b minus of a greater than equal to a to b f of x dx is greater than equal to capital M v minus the a if v is less than equal to a ने मिल Hear the बूफं लेंगे निए लट इस अगर ए बीके बरावर है तो यहां पर एंड बीका डेफ्रेंस को सो करना है जेदी हमने स्टंदिंग में माल लिया एज बूब है तो Carol व्हों ऑड में स्टाइव होगा दिए बीक बदक्क रावर है तो उस तो उस कंडिशन में रिजल्ट इस ट्राइवेल अब आती है कि मान लेते हैं वी इस गेटर एंट वी गेटर इन एंट इस में लिया जाएगा तो mb-a all partition के लिए satisfy होगा mb-a less than to lpf and less than to upf accounting theorem यह theorem हो चुकी है उस theorem का using कर रहा है ठीक है तो for b is greater than to a and for all the partition p के लिए m small mb-a less than equal to lpf and less than equal to upf and less than equal to upf and less than equal to mb-a या mb-a less than equal to lpf and less than to capital mb-a ठीक है यह यह लिखा जासता है यह यह condition थी यह और यह एकसाद लिख लें बात बनेगा कोई दिक्कत नहीं है and mb-a less than equal to lpf है lpf को supremum के ट्रम में लिखा जासकता है यह supremum of lpf यह इस्मॉल ओलर ट्रम है तो यह क्या हो सकता है supremum of lpf and less than equal to capital mb-a ठीक है यह इसको लिख सकते है इस्मॉल एम बी माझने से less than equal to supremum में लिया है लोवर लोवर रिवेंटिकेशन यह टो वी f and less than equal to capital mb-a ठीक है तो लोवर रिवेंटिकेशन है और जो लोवर रिवेंटिकेशन है वह इंटिकल के बराबर होगा जब है क facie सब्सक्राइब के बराबर है तो दिक कुछांड आ विक में तुन रृष है थो रोंद है वह टो लोवर रिवेंटिक्रीशन ही इन जे बराबर रहा होगा थे है तब तो जो कंडिशन्स बनेगी यानि इस वारी फोर्म को आगे बढ़ाते हैं एम बी माने से लेसें टू यह जाएगा एट वी एफ यही जनले हम को प्रोफिंग करना था एक पार तो यह हो चुका है और दूसरा है इस नौ यह लिए था बी किस के डिए अब लेते हैं भी लेसें के लिए ठीक है अगर बी लेसें हैं तो थोड़ा संदलब यही कुशन जो ग्रेटर थिंग के लिए था वैसे लेसें के लिए हो जाने कि अट यहां किया सकते हैं तो यह अटरिन तू ए उसमाँ पूनेगा यह माइनस के लिए वी ठैक्ति को तो भी ओड़ा है तो इनकि कि यहां पर माइनस को मल दिया यहां यहां आपि यहांगा माइनस कज्खाहर A to VF less than equal to minus capital M B minus E why the definition of definition के according ले सकते हैं जिकि B less than to A है यहाँ पर हमने थोड़ा सा चेंजिंग कर दिया है ठीक है चेंजिंग किया है चेंजिंग करने से यहाँ पर लिमीट भी हमने चेंज कर लिया है तो यह कंडिशन चुब मेंजरी सारे minus sign हटा सकते हैं यह हो गया इसका second part ठीक है जो first part था वाला दो इसमे लाइन दिये हो थी theorem से पहला यह होगा और दूसरा यह हो शुका इस theorem पर डिपेंड दो रिचल्ट से और बनाए जा सकते हैं जैसे कि यह है ठीक है तो दो रिचल्ट बन सकते हैं लेट एक रिचल्ट से अला लेपने कि व्याज़ टो रिचल्ट से कि लिचल्ट लेड लेट रिचल्ट से वह होगा लेट पाल gwांद से कि यह होगा टेunt बनाए बनाए Дेल लेट म महतने कि लाघ्टिया, लेट दी ने कि लT जो से लिचल्र म Fr दोड्ट Sap लेट धभीर दिकन। से म्स, टो ticket f of x dx equal to mu b minus a एक तो result यह है this result is known as first mean value theorem of integral calculus यानि कि इस result को first mean value theorem of mean value theorem of integral calculus भी कहते है of integral calculus ठीक है यह जो results है एसको first mean value theorem of integral calculus भी कहा जाता है एक results और बन सकता है let f v continuous दूसरा f v continuous on close interval a b then there exist there exist a point कोई point है c belongs to close interval a b such that a b f of x dx equal to b minus k f of c f of x dx equal to b minus k f of c ठीक है तो दूसरा result इससे यह बनाया जा सकता है यानिकि इस theorem से next to call is your next result यह बनाया जाका सकता है यह को results बन सकता है इसको हम call भी कह सकता है नमबर थार्ड ठीक है let f is belong remain integral a b and let k b a number k कोई number है such that such that f of x का mode less than equal to k for every value x belongs to close interval a b then अगर इस तरह से आता है तो a to v f of x dx का भी जो mode होगा यानिकि उसका अगर integration ले और उसका mode ले दे वह भी less than equal to k b minus a k mode k से less than होगा ठीक है यानिक फंक्शन का mode less than equal to k है तो उसका integration point limit a to v f of x dx को भी less than equal to k b minus a k equal होगा झाल